तो hey guys, welcome back to our mini blog video. और सुबह सुबह मैंने अपने लिए चाय बना लिया है और थोड़ा सा काम पेंडिंग था तो मैंने सोचा क्यों ना जो थोड़ा सा काम पेंडिंग है उसको कंप्लीट कर लिया जाए, क्योंकि आज पूरे दिन मेरा बहुत ही हेक्टिक शेड्यूल है। और तो जल्दी जल्दी से अपना काम कंप्लीट करते हैं। मेरे नेल्स थोड़े बड़े हो गए थे तो जल्दी जल्दी उसको रिमूव कर लेते हैं। और उसके बाद मैंने नहा लिया है और नहाने के बाद ओ my God, मैं तो समझ नहीं आ रहा कि मेरा दिन ना इतना हेक्टिक हो जाता है। मैं चाहती हूँ कि बहुत सारी चीज़ें बहुत अच्छे से रिकॉर्ड कर पाऊँ, बट ऐसा हो नहीं पाता है क्योंकि मुझे बहुत जल्दी जल्दी करना पड़ता है। और ये मैं अपना ईयरिंग दिखा रही हूँ जो मैंने अपनी मम्मी के पसंद से लास्ट मंथ ही लिया था, जिसका ब्लॉग शायद मैं नहीं अपलोड कर पाई थी because मेरे पास टाइम नहीं था। सो, ये जो ईयरिंग है वो बहुत ही छोटा सा, मेरी माँ ने ऐसा बोला कि छोटा सा लो जिसको तुम डेली यूज़ में पहन सको, क्योंकि अगर बड़े होंगे तो तुम उसे पहन नहीं पाओगे, तो इससे अच्छा है कि ऐसा लो ताकि वो यूज हो सके। तो मैंने अपने मम्मी के जो भी मम्मी ने बोला, मैंने बोला ओके ठीक है। फिर मैंने ना उनके पसंद से ही ये ईयरिंग ले लिया है। सो, ये ईयरिंग देख सकते हैं, बहुत ही कंफर्टेबल और एक छोटा सा है, आपको पता भी नहीं चलेगा, आपको फील भी नहीं होगा, और एक अच्छा लेटेस्ट डिज़ाइन भी है और बढ़िया लग रहा है। सो, मैं रेडी होते होते मेरी मम्मी का फ़ोन आ गया तो मैं उनसे फ़ोन पे बात भी करने लगी। बात करते करते मैं रेडी भी हो जाती हूँ। वैसे ना मोस्टली ऐसा होता है कि मैं फ़ोन स्पीकर पे कर देती हूँ और फिर उसके बाद मम्मा का कॉल चलता रहता है और मैं अपना बातें करती रहती हूँ। सो, अभी आ, मेरे हेयर थोड़े से अभी ऐसे वैसे मुझे तो स्ट्रेट हेयर पसंद है, तो जब भी मैं हेयर वॉश करती हूँ तो थोड़े से स्ट्रेट कर लेती हूँ, वो दो चार दिन तक रह जाते हैं और ठीक है, थोड़े ना लाइट वेट भी हो जाते हैं स्ट्रेट के बाद, तो वो मुझे अच्छे लगते हैं। तो जब भी मैं हेयर वॉश करती हूँ तो उस दिन मैं स्ट्रेट कर ही लेती हूँ, तो थोड़ा लाइट वेट हो जाता है तो मुझे पसंद आता है। वैसे तो मेरे हेयर करली हैं, बहुत करली भी नहीं है और स्ट्रेट भी नहीं है, वो बीच वाले जो हेयर होते हैं ना वो मुझे मेरे समझ के बाहर होते हैं, या तो करली रहो या तो स्ट्रेट रहो, और जो मेरे हेयर होते हैं वो बीच वाले हेयर होते हैं। सो ये मुझे समझ में नहीं आता है बिल्कुल भी। और आजकल मैं थोड़े रिंग विंग का भी बहुत ध्यान रख रही हूँ। और ये जो मेरा रिंग है ये Diamond रिंग है विथ रोज़ गोल्ड। एक ना रोज़ गोल्ड होता है और येलो गोल्ड होता है, तो पहले वाले जो हमारे उंगली में जो रिंग है वो है गोल्ड वाले, जो येलो वाले होते हैं, और ये है रेड वाले gold. So red gold with diamond, जिसके ना लाइट और उसकी चमक बहुत अच्छी आती है। और मैंने कुछ ऐसे आर्टिफिशियल वाले भी पहने हैं जो कि मुझे बहुत ही पसंद आता है। सो फाइनली ये है हमारा आज का लुक। फिर जाते जाते मुझे याद आया कि क्यों ना थोड़ा सा नेल पेंट भी लगा लिया जाए, जो कि मुझे बिल्कुल भी लगाने नहीं आता है। मैं सच बताऊं तो इधर उधर बहुत ज़्यादा हो जाता है, बट कैसे कैसे करके मैं लगा लेती हूँ।
वैसे अगर मेरे पास कोई रहता है, जैसे मम्मी रही या फिर छोटी सिस्टर रही, तो मैं उससे लगवा लेती हूँ मोस्टली। फाइनली मुझे दाल चावल बहुत पसंद है, तो अभी मैंने दाल चावल ले खा रही हूँ थोड़ा सा, और मैं निकल चुकी हूँ ऑफिस के लिए। आज का डे थोड़ा सा है बहुत ज़्यादा हेक्टिक है, तो जल्दी जल्दी से अपना काम वाम कंप्लीट करते हैं। और मैं निकल चुकी हूँ, मैं ऑन the way हूँ। और ये देख सकते हैं अभी ना मैं ये सोच रही हूँ कि जो कैब वाले हैं ना, उनका या तो दिल विल टूटा है या फिर कुछ तो प्रॉब्लम है। इतने सैड सॉन्ग, इतने सैड सॉन्ग, बेवजह मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरा ब्रेकअप हो गया है। और ये मेरे घर से एक दो मिनट दूर ही मूवी मैक्स है, जहाँ पे अगर आप चाहो ना, सो ऐसा होता है कि घर से थोड़ा दूर ही होता है थिएटर वगैरह, जहाँ पे आप मूवी वगैरह देखने जाते हो। मैं एक सांस में इतना बोल रही हूँ, मेरी हाँ सांस ही दम गई। ओके सो और मेरी खास बात यह है कि मेरे घर से एकदम पास में है कि आप चाहो तो वॉक करते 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 दो मिनट में आप मूवी थिएटर में पहुंच जाओ। और ये देख सकते हैं धूप भी हो रही है, और गाड़ी के अंदर जो एसी है ना, इस वजह से धूप भी अच्छे लग रहे हैं। अदरवाइज़ इस गर्मी में धूप किसको पसंद होगा, किसी को भी नहीं। और मैं तो धूप में रहूँगी तो और काली ही हो जाऊँगी।
ग्राफिक्स। अभी क्या करते हैं आप?
सो, मेरे ना ऑफिस के बाहर पता है क्या हुआ आज ना, ये अंकल मेरे पास आते हैं और बोलते हैं बेटा मुझे ना आपसे बहुत कुछ सीखना है।
नहीं, अभी कुछ तो करते होंगे, मतलब ऐश मौज करते हैं, ऐश करते हैं, खाते पीते हैं, एंजॉय लेते हैं।
मैंने बोला ये बताओ क्या सीखोगे आप मेरे से। तो ये अपनी कुछ कुछ बातें बताए जा रहे थे। और ये देख सकते हैं बहुत ही मस्त यहाँ पे व्यू है। और यहाँ पे क्या होता है कि आपको अजीबो गरीब हर तरीके का लोग एक ही जगह पे आपको देखने को मिल सकता है। सो, ये था इवनिंग, और इवनिंग का जो व्यू था ना वो बहुत अच्छा लग रहा था। मैं खड़े होकर ना थोड़ा सा ऑब्जर्व कर रही थी कि आ, बड़ा अच्छा सा व्यू लग रहा है, थोड़ा सा क्लीन एरिया है। मुझे ना हाइजीन का बहुत प्रॉब्लम होता है, मुझे सब कुछ क्लीन चाहिए। तभी ना मेरी एक कलीग है, वो मुझे बोलती है एक काम करो, तुम जाके खड़ी हो, मैं ना तुम्हारा ऐसा जैसे तुम किसी चीज़ का इंतज़ार कर रही हो ऐसा मैं तुम्हारा एक क्लिप बना देती हूँ। मैंने बोला ये भी ठीक है, मैं तो कुछ कर नहीं पाती हूँ, यही कुछ कर दे। सो finally मैं बैक टू होम हो रही हूँ। और ये देख सकते हैं आप दिल्ली से गुजरो और आपको ट्रैफिक ना मिले, ऐसा कभी नहीं हो सकता है कि आप घर से निकले और आपकी गाड़ी बिना रुके आपके डेस्टिनेशन पे पहुंचा दे। अगर ऐसा जिस दिन हो गया ना, उस दिन आप सोचो कि आप बहुत ही लक्की हो और आप अपना बहुत सारा टाइम सेव कर सकते हो। सो, ये जैसे मैंने नोएडा में इंटर हुआ, ये देख सकते हैं कुछ ना इनोग्रेशन का काम हो रहा है बॉर्डर पे ही, दिल्ली और नोएडा का जो बॉर्डर है ना वहीं पे। बट मैं उसको रिकॉर्ड नहीं कर पाई क्योंकि मैं जल्दी निकल गई, मेरा कैमरा ऑन हो उससे पहले वो निकल गया। सो, जाते टाइम मेरा एक पार्सल आया था, तो मैंने गार्ड से अपना पार्सल पिक करते हुए मैं ऊपर जा रही थी। और जो मेरी थकान थी वो पार्सल को खोल के देखने की खुशी में ख़त्म होता जा रहा है। तो मैंने अपना एसी ऑन किया और जस्ट एसी के सामने ही बैठ गई कि ताकि डायरेक्ट एसी का जो हवा हो ना वो मेरे रूम मेरे फेस पे लगे। और मैंने अपने रूम की लाइट भी थोड़ा कम, ओ my God, मैंने ना जैसे ही मेरा पार्सल खोला और वैसे ही मेरी जो थकान थी वो दोबारा आ गई, क्योंकि जो मैंने पार्सल मैंने ऑर्डर किया था वो मुझे नहीं मिला है और इसने हमारे साथ फ्रॉड कर दिया है। सो, जब भी आप ऑर्डर कुछ करो तो रिव्यू ज़रूर देख के करो, अदरवाइज़ आपको ऐसे ही आप ऑर्डर करोगे बहुत ब्यूटीफुल सा ड्रेस और आपके पास ऐसे एक छोटा सा कपड़ा का टुकड़ा आ सकता है। सो, मेरी थकान फिर से बढ़ गई है और मैंने सीरियसली मैंने रिव्यू चेक नहीं करा था और मैंने ऐसे जल्दी जल्दी में ऑर्डर कर लिया था। So guys, like our blog, thank you.